दुर्ग जले के केंद्री स्कूल के क्लास वूम में अचानक एक सीलिंग फैन नीचे गिर गया जिससे वहाँ बैटे कुछ बच्चों को चोटाई है जबकि एक बच्चे के सिर्पर चोटाई बच्चे को तुरण नजदी के अस्पताल में ले जाए गया वहाँ आज के बाद उसे डिश्चार्च कर दिया गया है उसकी हालत समाने बताई जा रही है केंद्रे विद्याले दुर्ग के प्रिंसिपल उमा शंकर मिश्वा ने बताया कि क्लास वूम में एक पंखा लगा था सुभा करीब दस बजे नौवे के डी सेक्शन के ठावर पीवेट की क्लास चल वे थी और इसी दुरान अचानक फॉल सिलिंग गिरने से पंखा नीचे किरा और तार के सहारे जूल गया उन्होंने कहा कि एक बच्चे शशांक सोनी के सिर के बगल से कान के पास शोट आई है उसे तुरण जुला अस्पताल ले जाए गया वहाहला आज के बाद उसे डिशार्च कर दिया गया है ये मेंटेनिस के अभाव में दुर घटना नहीं हुई है हवसाल विद्याले के मेंटेनिस पर ध्यान दिया जाता है और ये अचानक खुई दुर घटना है अब कोई गंभीर नहीं था सर एक हमारे हाँ एक फाल सीलिंग वाला कमरा है जिसमें सीलिंग फाल सीलिंग का जो अश्बेस्टस था उसके टलने से पंखा लेटक गया और उसके लटकने से लब इतनी उचाई पर करीब आगया और वो बच्चा उधर से निकला तो उसका लग दिया उसने ध्यान में दिया और बच्चे को खरोच लगा है कोई गंभीर चोटने ये बच्चे को और तुरंथ हम ने उसको बच्चे को लाकर के फस्ट्रेट दिया हुआरी हार नर्स पराबर रहती है मेडिकल स्टार ऑउस की बाद तुरंथ हम उसको होस्पिटल भी लोगे पेरेन तो विपलाए साथ में ऑस्पिटल लेंके है उसका ट्रreto होता है सबढ़न कूला कोई सेरियस होता अटोंग को करद दिया यह ने